हेलो Dear Teachers, बहुत सारे टीचर्स को प्रॉब्लम आ रही है हमारे शिक्षक साथियों को PFMS पर वर्क करते समय जब वो एजेंसी डाटा अप्रूवर आईडी से बनाए हुए एक्सपेंडिचर को अप्रूव करते हैं तो वहाँ पर लिखकर आता है credit bank details is not saved properly. तो ये प्रॉब्लम उन्हें क्यों फेस करनी पड़ी है इसी के बारे में आज जानेंगे और क्या सोल्यूशन है उसका वो भी जानेंगे। बने रहिए हमारे साथ। चैनल को पहली बार विजिट करें तो चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको हर समस्या का समाधान मिलता है। और अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों में भी Share करिए। जैसा कि आप सभी जानते हैं, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट ओपन कर लेंगे और यहाँ लॉगिन पर क्लिक करेंगे। यहाँ नेक्स्ट पेज पर आपको एजेंसी डाटा अप्रूवर आईडी से लॉगिन कर लेना है। बहुत सारे साथी क्या करते हैं, लॉगिन करने में उन्हें प्रॉब्लम आती है, वो क्या करते हैं, यहाँ डिटेल भर के लॉगिन पर क्लिक करते हैं। आपको लॉगिन पर क्लिक नहीं करना है, आपको यहाँ यूजर नेम अपने एजेंसी डाटा अप्रूवर आईडी का भरना है और एजेंसी डाटा अप्रूवर आईडी का पासवर्ड भरना है। जब आप पासवर्ड भर रहे होंगे, पासवर्ड भरने के बाद इसे इसी बॉक्स में ही रहने देंगे। इस तरह से कीबोर्ड आपके मोबाइल का आएगा या फिर लैपटॉप कंप्यूटर से वर्क कर रहे होंगे तो कंप्यूटर या लैपटॉप में एंटर की दबाएंगे और इस वाले कीबोर्ड में एरो की होगी या गो होगा, इस तरह से क्लिक कर देंगे तभी लॉगिन हो जाएगा। इस तरह से एजेंसी डाटा अप्रूवर आईडी का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर लेफ्ट साइड में देखेंगे, यहाँ पर आपको ये ऑप्शंस मिलेंगे, नीचे आपको स्क्रॉल करना है और यहाँ आपको एक्सपेंडिचर्स पर क्लिक करना है। उसके बाद मैनेज पर क्लिक करेंगे। यहाँ आपके सामने कुछ इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ स्कीम में आपकी जो स्कीम होगी यूपी 113 समग्र शिक्षा, इसको सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ आपको स्टेटस में क्लिक करना है। ये जो वो बहुत सारे ऑप्शंस आ रहे होंगे, इसमें आपको सबमिटेड पर क्लिक करना है और नीचे यहाँ सर्च पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप सर्च पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपके सामने वो सभी एक्सपेंडिचर्स ओपन हो जाएंगे जो एजेंसी डाटा ऑपरेटर आईडी ने बनाए होंगे। ओके, अब आपको किसी एक एक्सपेंडिचर को अप्रूव करना, तो यहाँ जो ब्लू कलर का लेटर ऑर्डर नंबर है इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर देखेंगे वो एक्सपेंडिचर डिटेल्स दिखेगी, आपको नीचे स्क्रॉल करके आना है। अब देखिए, अगर आप इसे अप्रूव करना चाह रहे हैं तो यहाँ अप्रूव पर क्लिक करेंगे। जैसे अप्रूव पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जब बॉक्स में आपको भरना होगा अप्रूव्ड, जैसे आप सबमिट पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस तरह से नोटिफिकेशन आ जाता है, credit bank detail is not saved properly. देखिए ये प्रॉब्लम क्यों आ रही है आपको बता दें, ये प्रॉब्लम इसलिए आ रही है क्योंकि जो वेंडर की बैंक डिटेल है अभी प्रॉपरली सबमिटेड नहीं हो पाई है। किसके माध्यम से? PFMS के माध्यम से। आपने तो सबमिट कर दी लेकिन अभी PFMS ने उसे अप्रूव नहीं किया है। तो इसके लिए आप वो स्टेटस कहाँ पे देखेंगे, आइए बताएं आपको। यहाँ हमारी डिटेल्स के नीचे जो मास्टर्स आ रहा है इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ वेंडर्स पर टच करे रहेंगे, थोड़ा होल्ड करके रखेंगे और यहाँ मैनेज पर क्लिक करेंगे। देखिए आपके यहाँ पर जितने भी वेंडर्स आपके होंगे वो यहाँ पर शो करेंगे। अभी यहाँ पर देखिए बैंक स्टेटस क्या दिखा रहा है, सेंट टू बैंक दिखा रहा है। मतलब जितने भी आपने वेंडर्स बनाए हैं अभी हाल ही में बनाए होंगे, जैसे यहाँ पर देख सकते हैं ये जो वेंडर्स बनाए गए हैं तीनों, ये 20/12/2022 को बनाए गए हैं और आज की ही डेट में बनाए गए। तो PFMS जो है वेंडर की अकाउंट इन्फॉर्मेशन को फेच करने के लिए लगभग 48 से 72 आवर्स लेता है। आपको वेट करना पड़ेगा। सेम डे जो है वेरीफाई नहीं करता है PFMS, थोड़ा 24 घंटे का या 72 घंटे तक का टाइम ले लेता है। आइए किसी वेंडर की डिटेल पर क्लिक करके देखते हैं।
यहाँ पर जो रेड कलर का आ रहा है इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर देखेंगे ये जो डिटेल आ रही है वेंडर के बैंक की, यहाँ पर भी बैंक स्टेटस पेंडिंग दिखा रहा है क्योंकि PFMS ने अभी इसको फेच नहीं किया है। जैसे ही PFMS फेच कर लेगा तो यहाँ पर जो है उस वेंडर का ब्रांच नेम, IFS code और यहाँ पर account holder name as per bank, ये चीज़ आ जाएगी। तो ध्यान रखिएगा, आप जिस दिन वेंडर को ऐड करते हैं, उसकी बैंक डिटेल को ऐड करते हैं, तो PFMS को ये सेंड कर दिया जाता है और PFMS उस अकाउंट होल्डर की बैंक डिटेल को फेच करता है। उसके बाद यहाँ पर सारी डिटेल ऑटोमेटिकली दे देता है। इसके लिए हमने बताया 48 घंटे का समय लग सकता है और 72 आवर्स का भी समय लग सकता है। तो सेम डे आप PPA नहीं बना पाएंगे, पहले आप वेंडर को ऐड करिए और कुछ समय बाद थोड़ा वेट करिए, जब ये स्टेटस यहाँ पे सारे कॉलम फिल हो जाएं तब आप वहाँ पर जो है अप्रूव कर पाएंगे। तब वहाँ पे वो चीज़ नहीं आएगी credit bank details is not properly saved, तो वो चीज़ हट जाएगी जब ये चीज़ यहाँ पर PFMS कंप्लीट कर देगा। यहाँ पर देखिए, जब आप वेंडर की बैंक डिटेल ऐड कर देते हैं तो PFMS वेरीफाई करता है और वेरीफाई करने पर जब वहाँ पर इस तरह से bank status success in bank show करने लगेगा तभी आप इसके द्वारा बनाए हुए एक्सपेंडिचर को अप्रूव कर पाएंगे, तब आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। PFMS जो है यहाँ पर ब्रांच नेम, IFSC code और अकाउंट होल्डर का नेम जो बैंक में ऑटोमेटिकली फैच कर लेता है। तो ओवरऑल समस्या का समाधान यही है, आप थोड़ा इंतजार करिए, जब ये चीज़ें यहाँ पर क्लियरली दिखाने लगे PFMS तब वहाँ पर आप उस एक्सपेंडिचर को अप्रूव कर सकते हैं और PPA डाउनलोड कर सकते हैं।